बहत्तर साल बाद ये संयोग बन रहा है कि सावन की शुरुआत भी सोमवार से हो रही है और सावन का समापन भी इस बार सोमवार से ही होने वाला है। और बहत्तर साल के बाद जब ये संयोग बन रहा है तो जो भक्त हैं उनमें ऐसी उत्साह देखने को मिल रही है जो शायद पहले कभी देखने को नहीं मिली थी। और आज सावन का पहला सोमवार है, आज से ही सावन शुरू हुआ है और आज अनुमानित आंकड़ा लमसम तीन से चार लाख हो सकता है जो लोग बाबा धाम जाकर जल चढ़ाएंगे। सुल्तानगंज से लाख से सवा लाख लोग अब तक निकल चुके हैं जल भरकर और ये सब कुछ अगले एक महीना तक चलता रहेगा। भक्त लोग अपने अपने मन्नत के अनुसार बाबा धाम जाएंगे, वहां पर जल चढ़ाएंगे और कई भक्त तो पैदल जाते हैं, कई भक्त दौड़ कर जाते हैं, कई बिच्छू बनकर जाते हैं, कई रेंगते हुए जाते हैं और ऐसे ही कई अलग-अलग तरीके हैं जिस तरीके को अपनाते हुए भक्त अपनी श्रद्धा के हिसाब से बाबा धाम जाते हैं, वहां जल चढ़ाते हैं, बासुकीनाथ जाते हैं, वहां जल चढ़ाते हैं। और सावन के इस पवित्र महीने में लमसम एक महीना अब आपको यही खबरें सुनने को मिलेंगी कि देखिए कैसे भक्तगण अब जा रहे हैं बाबा धाम की ओर। बहरहाल हम आपको पूरी बात बताएंगे, बताएंगे कि कितने लोगों का आशा है इस एक महीने में दर्शन करने का, बताएंगे कि कितना बिजनेस हो जाता है। लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए। मेरा नाम प्रशांत राय है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। ये वीडियो रोडवेज ऐप के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार की एक ऐसी टैक्सी की कंपनी है जो आपको आधे किराए में पूरा बिहार घूमने का मौका देती है। अगर आपको पटना एयरपोर्ट से बिहार के किसी भी गांव में जाना हो या बिहार के किसी भी गांव से पटना आना हो, आपको प्ले स्टोर पर जाना है, रोडवेज का ऐप डाउनलोड करना है और आधे किराए में आप पूरा बिहार घूम सकते हैं। अब लौटते हैं बाबा धाम की ओर। बाबा धाम सब लोग सावन महीने में जाते हैं। ऐसा नहीं है कि सावन महीने को छोड़कर वहां कोई जाता नहीं है, लेकिन सावन महीने में बाबा धाम पवित्र माना जाता है और भक्तों को लगता है कि सावन महीने में अगर वो लोग जल चढ़ाएंगे तो बहुत कृपा बरसेगी भगवान की और वो जो मांगेंगे वो उनको मिल जाएगा। हम आपको हर साल किस्सा सुनाते हैं कि कैसे बाबा धाम में अलग-अलग भक्त अपने अपने हिसाब से, अपने अपने मनोकामना के अनुसार, अपने अपने श्रद्धा के अनुसार बाबा के पास दर्शन करने जाते हैं। इस बार आज पहला सोमवार है और बढ़िया बात यह है कि सावन की शुरुआत भी सोमवार से होगी, सावन का अंत भी सोमवार से होगा और ऐसे में आज पहले सोमवार को लमसम तीन से चार लाख लोग बाबा धाम में जाकर जल चढ़ाने वाले हैं। पहले सुल्तानगंज से लोग जल भरते हैं, जहां भी गंगा बहती है वहां से जल भरा जाता है और उसके बाद वही जल लेकर लोग बाबा धाम की ओर प्रस्थान करते हैं, लाइन में लगते हैं और बाबा धाम में जाके जल चढ़ाते हैं।
अभी के रिपोर्ट के अनुसार बाबा धाम में पांच किलोमीटर लंबी लाइन लग चुकी है और ये खबर है सुबह के छह बजे की, यानी सुबह चार बजे दरवाजा खुला था भगवान का और छह बजे पांच किलोमीटर लंबी लाइन लग गई। और आज दिन भर ऐसी स्थिति रहेगी कि वहां पर पैर रखने का भी जगह नहीं होगा। लेकिन भक्त तो भक्त हैं, वो बिल्कुल नहीं मानने वाले हैं। और एक आंकड़े के अनुसार पूरे सावन में करोड़ से ज्यादा लोग जल चढ़ाने वाले हैं। दो तीन करोड़ से ज्यादा हो जाता है ये आंकड़ा। पिछले साल तो दो महीने का सावन था, करोड़ों का आंकड़ा पार कर गया था और इस बार एक महीने है, फिर भी करोड़ों का आंकड़ा पार करेगा। और वो लोग जो ये सोच कर रखे हैं कि सावन में बाबा धाम जाएंगे, वो बिल्कुल जाएंगे। बाकी अगर बिजनेस के लिहाज से देखें तो अरबों का माल बिकता है। बाबा धाम अगर सुल्तानगंज से आप जल भर लेते हैं तो वहां से लेकर बाबा धाम तक लगातार दुकानें मिलती हैं और हर दुकान में खाने का व्यवस्था, कोई लोटा बेच रहा है जल वाला, तो कोई कांवड़ बेच रहा है, कोई बच्चों का खिलौना बेच रहा है, कोई नाश्ता और खाना का इंतजाम किया है और इससे बिजनेस भी खूब होता है। मिला जुला कर जहाँ पवित्र महीना जिसकी शुरुआत आज से हुई है, अब ये एक महीने तक लगातार चलेगा और वो भक्त जिन्होंने मन्नत मांगा है वो बाबा धाम जाएंगे, वो भक्त जिनके अंदर श्रद्धा है वो भी बाबा धाम जाएंगे और उन्नीस अगस्त तक ये सब कुछ यूं ही चलता रहेगा। बाकी इस पर कोई अपडेट आएगा तो आपको मुत्तला करेंगे। मेरा नाम प्रशांत है, बहुत बहुत धन्यवाद।